સંઘ પ્રદેશ દાદરાનગર હવેલી અને દમણ દીવ પ્રશાસન દ્વારા પાડોશી દેશ ચીનમાં હાહાકાર મચાવનાર કોરોના વાયરસના પગલે સતર્કતા દાખવવામાં આવી રહી છે. સંઘ પ્રદેશના પ્રશાસન વિભાગ દ્વારા કોરોના વાયરસ અટકાવવા માટેના સંઘ પ્રદેશના હોટલ સંચાલકોને વિદેશમાંથી આવતા પ્રવાસીઓની જાણકારી પ્રશાસનને આપવા માટે સૂચના અપાઈ છે. જ્યારે સેલવાસની વિનોબા ભાવે હોસ્પિટલમાં કોરોના વાયરસ સામે દર્દીઓને તબીબી સારવાર આપવા માટે દવાનો પૂરતો સ્ટોક ઉપલબ્ધ કરવામાં આવ્યો છે.
देखिए, नोवेल कोरोना वायरस ये बीमारी चाइना में डिटेक्ट हुआ है और दस कंट्रीज़ में फैल चुका है। सबसे नियरेस्ट नेपाल में है। उसमें हमने आज पूरा डॉक्टर्स और कम्युनिटी हेल्थ ऑफिसर्स और हमारे डॉक्टर्स को सेंसिटाइज किया हुआ है कि इसके साइंस एंड सिम्टम्स क्या हैं, इसके कैसे इलाज करना है, कैसे सैंपल लेना है। और इसमें घबराने की कोई बात नहीं है। जहाँ तक हॉस्पिटल में व्यवस्था है, वो पूरी व्यवस्था ऑलरेडी की गई है। इसके लिए इवन आइसोलेशन आईसीयू आइडेंटिफाई किया गया, आइसोलेशन वार्ड्स भी आइडेंटिफाई किए हैं और पर्सनल प्रोटेक्शन किट काफ़ी हैं, इनफ है, जिसमें इमरजेंसी मेडिसिन की ज़रूरत पड़ती है उसकी भी अवेलेबिलिटी है। और सैंपल लेने के लिए जो मीडिया और टेस्टिंग के लिए जो चीज़ें ज़रूरी है, जिसको हम सैंपल लेके एन आई वी पूना में भेजते हैं, उसके लिए भी काफ़ी पर्याप्त मात्रा में हमारे पास चीज़ें हैं यहाँ।
हमारे पास अलग अलग सैंपल्स लिया सक, लिया जा सकता है। बेसिकली नेजल स्वैब लिया जा सकता है, पोस्ट फेरिंजल स्वैब्स, सेक्रेशंस लिया सकता लिया जा सकता है, स्पुटम सैंपल ले सकते हैं, ब्लड सैंपल ले सकते हैं। डॉक्टर्स कलेक्ट करके हमें भेजते हैं, हम उसको ट्रांसपोर्ट मीडिया में डालते हैं। वायरस के लिए अलग ट्रांसपोर्ट मीडिया रहता है, उसमें डाल के लेबल करके हिस्ट्री, पेशेंट्स का हिस्ट्री लिख के उसको कोल्ड चेन मेंटेन करके पुणे में ट्रांसफर ट्रांसपोर्ट किया जाएगा। चौबीस से 48 आवर्स तक रिपोर्ट आ जाता है। वायरस बेसिकली एलाइजा टेस्ट करके है, पीसीआर टेस्ट करके है और हीमेग्लूटिनेशन इनहिबिशन टेस्ट करके है। उसको ग्रो भी कर सकते हैं, इसे अलग अलग तरीके से उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। और ब्लड में बेसिकली हम लोग उसका एंटीजन और एंटीबॉडी देख सकते हैं। एलाइजा रहेगा तो मोस्टली एंटीबॉडी देखते हैं, पीसीआर रहेगा तो उसका एंटीजन हम डिटेक्ट कर सकते हैं। पूना का लैब बहुत बड़ा लैब है देश का, वो एट the moment सही काम कर रही है और इनफ है हमारे लिए, इनफ है।
जैसे कि अभी हमने डिस्कस किया कि कोरोना वायरस जो है वो पूरी दुनिया में धीरे धीरे फैल रहा है, पर अभी तक इंडिया में हमें कोई केस नहीं मिला है। तो मैं आपको बताना चाहूँगी कि इसके सिम्टम्स जो हैं वो सिंपल हैं, fever, cough, sneezing, difficulty in breathing, मतलब सांस लेने में दिक्कत हो रही है, खांसी हो रहा है, बुखार आ रहा है या फिर दस्त लग गए हैं। तो ऐसे में आप डॉक्टर को आके दिखाइएगा, आपके नियरेस्ट जो भी हेल्थ सेंटर है वहाँ पे आके दिखाइएगा। अगर आपका पिछले चौदह दिन में चाइना से ट्रैवल का कोई भी हिस्ट्री है, आप गए हो या फिर वहाँ पर कोई गया है और आपका उनके साथ कांटेक्ट हुआ है पिछले चौदह दिन में, तो आपको सस्पेक्ट केस माना जाएगा, क्योंकि वहाँ पे चांस रहेंगे कि कोरोना वायरस हो सकता है। फिर आपका सैंपल लिया जाएगा और इंडिया में नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी है पुणे में, वहाँ पर हम टेस्ट कर रहे हैं। आपका सैंपल वहाँ जाएगा और फिर अगर पॉजिटिव आता है तो वो कंफर्म केस होगा, अदरवाइज़ आपको सस्पेक्ट ही माना जाएगा।
और राइट now इसको प्रिवेंट करने के बहुत सारे तरीके हैं और सबसे इम्पॉर्टेंट तरीका है हैंड वॉशिंग, यानी आपको अपने हाथ धोने हैं। आप कभी भी कफ करते हैं, खांसी आती है, छींक आती है, उसके बाद आपको अपने हाथ धोने हैं। आप खाना बना रहे हैं, स्पेशली जो नॉन वेजिटेरियन फूड खाते हैं, अगर आप मीट खा रहे हैं या एग्स खा रहे हैं तो वो बनाने से पहले आपको अपने हाथ धोने हैं। खाना बनाते वक्त आपको अपना खाना पूरा कुक करना है, मतलब अच्छे से पका हुआ खाना खाना है। अगर आप अंडर कुक्ड फूड खाएंगे या फिर कच्चा मीट या कच्चा अंडा, ऐसे अनकुक्ड फूड खाएंगे तो चांसेस ज़्यादा है, बिकॉज ये एनिमल से ह्यूमन में आ रहा है इन्फेक्शन। तो ये कुछ प्रिवेंटिव मेजर्स हैं। आप अगर बाहर जाते हैं, छींक आती है, स्नीजिंग हो रही है, कफ हो रहा है, तो अपने अपने फेस को कवर करने की कोशिश कीजिए हैंकी से, टॉवल से, और अगर कुछ नहीं है आपके पास तो एल्बो से कफ या स्नीज स्नीज कीजिए। ओपन एयर में मत कीजिए बिकॉज रेस्पिरेटरी रूट है, आसपास के लोगों को भी फैलने का खतरा रहता है।
मैडम जैसे चाहिए।
तो अभी तक रिसर्च अभी भी चल रही है कि एक्चुअली ये कौन से जानवर से फैल रहा है, अभी अभी हम पक्का से नहीं बोल सकते, लेकिन जितना रिसर्च हुआ है उसके हिसाब से स्नेक्स और बैट्स यानी सांप और चमगादड़, उनके ऊपर ज़्यादा फोकस हो रहा है कि उनसे फैला है ये। तो हमारे दादरा नगर हवेली में ऐसा हमें पता चला है कि कुछ लोग चमगादड़ वगैरह जो है वो खाते हैं उनको, तो उनके लिए यही आ, मतलब आ, हमारी यही सजेशन है कि वो लोग फर्स्ट ऑफ ऑल तो खाए ही ना, स्पेशली इस सीज़न में अवॉइड करें वो चमगादड़ या किसी भी तरह का इस तरह का मीट का समय आ, को ना खाएं। अगर फिर भी वो बना रहे हैं, उनको उनके पास और कोई ऑप्शन नहीं है, तो उसको अच्छी तरह से कुक करना है, वो सबसे इम्पॉर्टेंट बात है।